दियर स्टुडेंट्स आज जिस चैप्टर के बारे में हम डिस्कस करेंगे जिस चैप्टर के हम किस्टन सांस्वर सोल करेंगे उस चैप्टर का नाम है दा फ्रैंडली मौंगूज प्यारा मौंगूज मित्र जैसा मौंगूज मिन नेवला किस्टन नमबर फर्स्ट वाई दिड़ दा फार्मर ब्रिंग ए बेबी मौंगूज इंटु दा हाउस किसान घर में एक नेवले के बच्चे को क्यों लेकर आया दा फार्मर हैड ए लिटल सन किसान के एक छोटा लड़का था ये एंड इस वाईफ लवड दा बेबी डीपली वह और उसकी पत्नी अपने बच्चे से बहुत प्यार करते थे दा फार्मर थोट दैट इस सन वुड नीड अ कमपेनियन वैन ही वुड ग्रो अप किसान ने सोचा जब उसका लड़का बढ़ा होगा तो उसे एक साथ ही क्यों सकता होगी इसलिए भै घर में एक नेवले के बच्चे को ले आया इस परसन को फिर देखें वाई दिद फार्मर ब्रिंग ए बेबी मोंगूज इंटो दा उस ब्रिंग मी नोतल लाना मोंगूज मी नेवला ए बेबी मोंगूज छोटा नेवला या प्या सकते हैं नेवले का बच्चा किसान के एक चोटा बच्चा था वह है और उसकी पतनी उस बच्चे से बहुत प्यार करते थे दा फार्मर थोट दैट इस सन वोड नीड नीड विन आउशकता होना जरूरत होना कमपेनियन में साथी दा फार्मर थोट दैट इस सन वोड नीड अ कमपेनियन किसान ने सोचा कि उसके लड़के को एक साथी की आउसकता होगी बैन ही वोड ग्रो अप जब वह है बड़ा हो जाएगा ग्रो अप में बड़ा हो जाना इसलिए वह गर में एक नेवले की बच्चे को लेकर आया किसान की पत्नी बच्चे को नेवले के पास अकेला क्यो नहीं छोड़ना चाती थी वान्ट बिन चाना तो ली छोड़ना दबेबी अलोन अकेला विद दआ मोंगोज मोंगोज के पास या मोंगोज के साथ वाइः दिज़न्ट दफार्मर्टस वाइफ वाइफ वान्ट बिन बच्चे को नेवले को किसान की पतनी अपने बच्चे को नेवले के साथ अकेला क्यों छोड़ना नहीं चाहती थी The farmer's wife didn't want to leave the baby alone with the mongos किसान की पतनी बच्चे को नेवले के पास अकेला छोड़ना नहीं चाहती थी Because she didn't trust on the mongos क्योंकि उसे नेवले पर विश्वास नहीं था She feared that mongos could harm the way उसे डर था बैथा की नेवला उसके बच्चे को नुक्सान पहुंचा सकता है What was the farmer's comment on his wife's fares? अपनी पतनी के भैपर किसान ने क्या कहा? Comment went tip नहीं What was the farmer's comment on his wife's fares? जह उसकी पतनी ने नेवले के पर थी भैद इखाया तो किसान ने क्या कहा? The farmer's wife fares the mongos किसान की पतनी mongos नेवले से डरती थी She told her husband that she did not want to leave the child alone with mongos She told us when उसने अपने पती से बताया कि भैए बच्चे को नेवले के पास अकेला नहीं छोड़ना चाहती The farmer answered her not to feel afraid किसान ने उसे उतर दिया कि उसे नेवले से डरने की कोई जरूद नहीं है The farmer answered her not to feel afraid किसान ने कहा कि वह डरे नहीं The mongos is just like the best friend of our sons नेवला तो हमारे बेटे का सबसे अच्छे मित्र है सबसे अच्छे मित्र जैसा है The mongos is just like the best friend of our sons नेवला तो ऐसा है जैसे हमारे लड़के का सबसे अच्छा मित्र हो इस person को फिर देखें What was the farmer's comment on his wife's fare? उस अपनी पतनी के बहे पर किसान की क्या टिपनी थी? The farmer's wife's fare the mongos किसान की पतनी नेवले से डरती थी She told her husband, उसने अपने पती को पताया That she did not want to leave the child alone with mongos की वह अपने बच्चे को नेवले के पास अकिला नहीं छोड़ना चाहती The farmer answered her not to feel afraid किसान ने उसे ने डरने के लिए कहा The mongos is just like the best friend of our sons Mongos तो हमारे लड़के का सबसे अच्छा मित्र है Next Why did the farmer's wife strike the mongos with her basket? Strike win, मारना चोट मारना Why did the farmer's wife strike the mongos with her basket? किसान की पतनी ने अपनी टोकरी से mongos को क्यों मारा? The farmer's wife saw that the face and paws of the mongos were full of blood Sorry, blood Full of blood, खून से बरे हुए The farmer's wife saw किसान की पतनी ने देखा That the face, चेरा, एंड पाज, पंजे Of the mongos, नेवले का चेरा और उसके पंजे वर full of blood, खून से बरे हुए थे किसान की पतनी ने देखा कि Mongos का चेरा और उसके पंजे खून से बरे हुए थे She thought there the mongos had killed their son उसने सोचा कि mongos ने उनके लड़के को मार दिया है So the farmer's wife struck the mongos भी दरबास के इसलिए किसान की पतनी ने Mongos को टोकरी से मारा इस परसन को फिर देखें Why did the farmer's wife strike the mongos with her basket किसान की पतनी नेवले को अपनी टोकरी से क्यों मारा The farmer's wife saw that the face and paws of the mongos were full of blood किसान की पतनी ने देखा कि Mongos नेवले के पंजे और उसका चेरा कुन से बरे हुए थे She thought that the mongos had killed their son उसने सोचा कि नेवले ने उनके लड़के को मार दिया है So the farmer's wife strike the mongos with her basket इसलिए किसान की पतनी ने मongos को बासकेट से मारा टोकी से मारा Did see repent her hasty action Repent when pastana hasty when जलबाजी में जलदी से किया हूँ Hasty action जलदी से किये हुए कारिया क्या वह है अपने जलदी से किये हुए कारिया पर पस्ताई क्या किसान की पतनी अपने hasty action जलदी से किये हुए कारिया पर पस्ताई How did she saw her repentance Repentance में पस्तावा उसने अपना पस्तावा कैसे दिखाया Yes the farmer's wife repented her hasty action हाँ इसलिए की पतनी को अपने hasty action जलदी जलदी में किये हुए कारिया पर पस्तावा हुआ Seeing our baby safe sleeping in the cradle Safe मिन स्वरक्षित अपने बच्चे को पालने में स्वरक्षित सोवा देखकर She touched the dyed mongoose उसने मरे हुए mongoose को छुवा पकड़ा and started whipping और रोने लगी Did she repent her hasty action How did she show her repentance Yes the farmer's wife repented her hasty action Seeing her baby safe sleeping in the cradle She touched the dyed mongoose या spelling mistake है mongos करना हुए अच्चो gosos gos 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 yeah gos mong gos mongos and started whipping Did she repent her hasty action क्या उसे अपने जल्वाजी में किवे कारे प्रस्तावा हुआ How did she show her repentance और फिर उसने अपना प्रस्तावा कैसे दिखाया Yes the farmer's wife repented her hasty action Seeing her baby safe sleeping soya हुए in the cradle cradle mean पालना She touched the dyed mongoose mong g double o double o s e mongos and started whipping किसान की पत्नी को आपने जल्वाजी में किये कारे प्रस्तावा हुआ और आपने बच्चे को पालने में सुरक्षित सोया हुआ देव कर She touched the dyed mongoose उसने मरे वे mongoose को चुआ और रोने लगी